lalu prasad yadav, एक नाम जो किसी पहचान का मोहताज नहीं है। नब्बे के दशक का वो नेता जिसने बिहार में भय का माहौल बना दिया, दबे कुचलों का मसीहा तो बना, लेकिन रसूखदार धन्ना सेठों की गले की हड्डी बन गया। एक ऐसा मुख्यमंत्री जिसने खुले मंच पर ऐसे भाषण दिए जिससे पूरे राज्य में कोहराम मच गया। बेबाक अंदाज और साधारण सा दिखने वाला व्यक्ति जब बिहार के सत्ता पर विराजमान हुआ तो कई सुर्खियां बनती चली गई। एक ऐसा दौर जब टीवी चैनल के नाम पर केवल दूरदर्शन हुआ करता था, उस दौर में इस व्यक्ति ने खूब मीडिया कवरेज बटोरा। सारे प्रोटोकॉल को ठेंगा दिखाकर जब इस व्यक्ति ने अपने सरकारी हेलीकॉप्टर पर गरीब बच्चों को घुमाया तो उसने लाखों दिलों को जीतने का भी काम किया। लेकिन वक्त एक जैसा किसी का नहीं रहता, वक्त इनका भी बदला और इनके सारे काले कारनामों का काला चिट्ठा खोल गया। आज बात करेंगे lalu prasad yadav के काले कारनामों की, इनके ऊपर दर्ज सारे मामलों की बात करेंगे। लेकिन उसके पहले नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। जब तक रहेगा समोसे में आलू तब तक रहेगा बिहार की राजनीति में लालू। ऐसा कहना गलत नहीं होगा, मगर बिहार को बर्बाद करने का श्रेय अगर दिया जाए किसी को तो सबसे पहला नाम lalu prasad yadav का ही जाएगा। 11 जून 1948 को गोपालगंज में जन्मे lalu prasad yadav जिस परिवार में पैदा हुए उसका मुख्य काम गौ पालन था। पर किसे पता था एक साधारण से परिवार में पैदा हुआ ये लड़का एक दिन देश की सियासत में अपनी ऐसी छाप छोड़ेगा कि बुढ़ापे की जिंदगी उसे जेल, कोर्ट और अस्पताल के चक्कर काटने में गुजर जाएगी। मामला शुरू हुआ चारा घोटाले से। स्वतंत्र भारत का सबसे बड़ा घोटाले जो लगभग 950 करोड़ का था। कई लोगों के नाम इसमें बाहर आए, लेकिन एक नाम ऐसा सामने आया जिसने सभी को चौंका कर रख दिया। नाम था lalu prasad yadav का। इनके साथ एक और नाम जुड़ा हुआ था पूर्व मुख्यमंत्री जगन्नाथ मिश्रा का। चारा घोटाले को उजागर करने वाले आईएएस अधिकारी अमित खरे की माने तो उनका कहना है कि वो 27 जनवरी 1996 की सुबह थी जब उन्होंने चाईबासा कोषागार पर पुरानी ब्रिटिशों के जमाने की इमारत में स्थित पशुपालन विभाग के कार्यालय और खेतों पर छापा मारा और विभाग के बिलों को मिलाना शुरू किया था। वो ये देखकर दंग रह गया कि उसमें सभी बिल 9.9 लाख रुपए के थे और उसमें से पहली नजर में ही जाली होने का शक हुआ। जब उन्होंने जिला पशुपालन अधिकारी और उनके सहायकों को बुलाते और उनकी सफाई मांगते, तब तक उन्हें पता चला कि वे सभी अधिकारी कार्यालय से फरार हो चुके हैं। और फिर उन्होंने ये तय किया कि वो खुद ही पशुपालन अधिकारी के कार्यालय अपने मजिस्ट्रेट के साथ जाकर जांच करेंगे और फिर वो नगद बैंक ड्राफ्ट और नकली ट्रेजरी बिल चारों तरफ बिखरा हुआ देख हैरान रह गए। साफ लग रहा था कि वो लोग जल्दबाजी में वहां से भागे हैं। दोपहर 12 बजे जब उन्होंने अपने मजिस्ट्रेट को आदेश दिया कि पशुपालन विभाग के कार्यालय को सील कर दिया जाए, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की कोषागार शाखा को निर्देश दिया कि वे विभाग के किसी बिल का भुगतान न करे और सभी पुलिस थानों को सतर्क कर दे कि रिकॉर्ड को सुरक्षित रखा जाए ताकि घोटालेबाज उन्हें नष्ट न कर सके। आखिरकार अकाउंट जनरल और राज्य के वित्त विभाग से पूछताछ कर ये साफ हो गया कि कोषागार से जितनी रकम निकाली गई है वो तो विभाग के लिए आवंटित राज्य के कुल बजट से भी अधिक है। उन्होंने मुकदमे की श्रृंखला में पहली एफआईआर की, जिसके बाद में कईयों ने पशुपालन घोटाले या फॉडर स्कैम कहा। चारा घोटाला दरअसल आजाद भारत का सबसे बड़ा घोटाला था, जिसमें मवेशियों के चारे, दवाइयां और पशुपालन से जुड़े उपकरणों को लेकर घोटाला किया गया था। इसमें पशुपालन विभाग के सरकारी खजाने से लेकर 950 करोड़ रुपए के निकासी से जुड़े फर्जीवाड़े का खुलासा किया गया था। बता दें आपको, उस समय की केंद्र सरकार गरीब आदिवासियों को अपनी योजना के तहत गाय, भैंस, मुर्गी और बकरी पालन के लिए आर्थिक मदद मुहैया करा रही थी। इस दौरान पशुओं के चारों के लिए भी पैसे आते थे, लेकिन भ्रष्ट अधिकारियों, राजनेताओं और कई पशुपालन से जुड़े व्यवसायियों के सहयोग से इस घोटाले को अंजाम दिया गया था और उसी मामले में लालू यादव का नाम सामने आया था। विपक्ष ने इसकी पुरजोर विरोध भी किया था और इसी वजह से लालू यादव को इस्तीफा भी देना पड़ा था, जिसके बाद उन्होंने अपनी पत्नी rabri devi को मुख्यमंत्री का पद सौंप दिया था। चारा घोटाले के मामले में पांच साल लालू यादव पर मुकदमे दर्ज किए गए थे। इन मामलों में लालू यादव को सजा सुनाई जा चुकी है और फिलहाल वो जमानत पर अभी बाहर आए हैं। लेकिन सियासी गलियारे में कल फिर हलचल मच गई जब सीबीआई ने लालू यादव से जुड़े सत्रह अलग-अलग जगहों पर एक साथ छापे मारे। पटना में rabri awas से लेकर दिल्ली में उनकी बेटी मीसा भारती के घर तक सीबीआई ने छापेमारी की है। बताया जा रहा है कि लालू यादव के रेल मंत्री होते हुए उन्हें उन्होंने नौकरी देने के नाम पर रिश्वत ली है और रिश्वत के नाम पर जमीन लिया है। पैसों के लेन देन से बचने के लिए अभ्यर्थियों से जमीन लेने के बदले में उन्हें नौकरी दी थी, जिस मामले में कल सीबीआई ने छापेमारी किया है। आरआरबी भर्ती प्रक्रिया में घोटाले को लेकर लालू यादव पर पहले भी छापे मारे जा चुके हैं, लेकिन बताया जा रहा है कि नए सबूतों के आधार पर दोबारा से सीबीआई ने छापे मारे हैं। हालांकि अभी तक उनके हाथ कुछ भी लगा नहीं है। कई जगहों पर उन्हें अंदर जाने के लिए परेशानियों का सामना भी करना पड़ा। बता दें, सीबीआई की ये छापेमारी सिर्फ लालू यादव के ठिकानों पर ही नहीं, बल्कि lalu prasad को जमीन देकर जिन्हें नौकरी दी गई है उनके सभी ठिकानों पर भी सीबीआई ने छापा मारा है। सीबीआई के द्वारा चारा घोटाले के बाद ये दूसरा रेलवे से जुड़ा मामला है जहां लालू यादव के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है।
और कल से पहले साल 2017 में rabri awas पर छापे पड़े थे। कहा जा रहा है कि अब लालू यादव जेल भी जा सकते हैं। ये भी कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार को अल्टीमेटम देने के लिए भाजपा ने ऐसा करवाया है। लेकिन एक वक्त जिस राजनेता की तूती बोलती थी, उसको इस उम्र में बेसहारा देखकर उनके फैंस तो उदास होंगे ही। वैसे भी राजनीति में कुछ भी हो सकता है। अब देखने वाला विषय है कि ये लालू यादव के साथ क्या होता है, क्या वो जेल जाते हैं या फिर मामला यहीं शांत हो जाएगा। आगे जो भी अपडेट आएगी हम आपको जरूर बताएंगे। तब तक देखते रहे Janta Junction. धन्यवाद।